जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हिंदी साहित्य में। तो हिंदी साहित्य से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है, सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज अपनी एक क्लास होती है रात्रि में दस बजे हिंदी साहित्य की, जहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर आपके लिए यहाँ पर लाए जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, इनमें से कौन सी रचना केशवदास की नहीं है, नहीं बताना है आपके लिए, चयन करना है। छियानवे का क्वेश्चन है। लवली जी, भावना जी, सीतेश जी और अनीता जी, सुनैना जी, सभी लोग बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कवि प्रिया, रसिक प्रिया, रामचंद्रिका, रस रहस्य, ये चार विकल्प हैं। इनमें से आपको बताना है कौन सी रचना केशवदास की नहीं है। तो नहीं पूछा गया है, विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा। रस रहस्य जो रचना है ये केशव दास की नहीं मानी जाती है। विकल्प नंबर चार आप सभी का सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया संतानवेवा क्वेश्चन है कि काम कंदला सी त्रिया नर माधव सो होई, पंक्ति किसकी मानी जाती है? पंक्ति आपके लिए चयन करना है। बोधा की पंक्ति है, रसलीन की पंक्ति है, घनानंद की पंक्ति है या फिर मतीराम की पंक्ति है। तीन सौ संतानवे में चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है राजीव जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। ये काम कंदला सी त्रिया नर माधव सो हुए, ये बोधा जी की पंक्ति मानी जाती है। विकल्प नंबर एक जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बोधा आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया यहाँ पर एक सौ तीन सौ अंठानवे क्वेश्चन है। जन्म ग्वालियर जानिए मथुरा बसी ससुराल, यह पंक्ति किस कवि के विषय में है, ये आपको चयन करना है, बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, अंठानवे में चयन करना है केशव, बिहारी, घनानंद या फिर पद्माकर। जन्म ग्वालियर जानियो जानिए मथुरा वसी ससुराल, ये पंक्ति किसके विषय में है? तो आप सभी का सही आंसर है ये पंक्ति है किनके विषय में? बिहारी जी के विषय में। भुजबल जी, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो बी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निन्यानवेवा क्वेश्चन है। सेवा जा सेवा जो ना होत तो सुनत कौन सबकी, पंक्ति किसकी मानी जाती है? देव कवि की पंक्ति है, वृंद कवि की पंक्ति है, भूषण की पंक्ति है या फिर पद्माकर की पंक्ति है? बताइए, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है राजीव जी, ये भूषण जी की पंक्ति मानी जाती है। किनकी? भूषण। आप सभी का यहाँ पर विकल्प नंबर जो बी है, सी है, वह आप सभी का यहाँ पर सी सही आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है, चार सौ क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण पंक्ति पूछी गई यहाँ पर भी आपसे कि नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास एह काल, अली कली सो ही बिंदियो आगे कौन हवाल। ये पंक्ति आपके लिए बताना है, किनकी पंक्ति मानी जाती है बताइएगा, भिखारी दास, सेनापति, देव कवि या फिर बिहारी। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और सविता जी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 400 में विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर 400 में, तो विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा। नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास एहकाल, ये पंक्ति किनकी मानी जाती है? बिहारी जी की पंक्ति मानी जाती है। बिल्कुल सही आंसर चयन किया है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 401 आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 401 आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि सतसैया के दोहरे ज्यों नाविक के तीर, देखन में छोटे लगे घाव करें गंभीर। उक्त समीक्षात्मक छंद के रचयिता आपके लिए चयन करना है, इस छंद के रचयिता कौन माने जाते हैं बताइए। सतसैया के दोहरे ज्यों नाविक के तीर, देखन में छोटे लगे घाव करें गंभीर। उक्त समीक्षा के समीक्षा छंद के रचयिता माने जाते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी। कौन माने जाते हैं? महावीर प्रसाद द्विवेदी। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक जो है, विकल्प नंबर एक होगा सही आंसर। सॉरी यहाँ पर ये जो है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? एक होगा सही आंसर, बिहारी होगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा है 402। 402 का क्वेश्चन है, श्लेष चमत्कार की अद्भुत क्षमता संपन्न कवि कौन है बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 402 पूछा गया है और 402 में आपके लिए चयन करना है, क्या होगा सही आंसर बताइए। श्लेष चमत्कार की अद्भुत क्षमता संपन्न कवि कौन है? बिहारी हैं, घनानंद हैं, आलम है, सेनापति हैं। 402 में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी यानी कि सेनापति यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर 4 जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 403 है, रीतिकालीन कवियों में बिहारी की तुलना किससे की गई है? ये आपके लिए बताना है, देव कवि से, घनानंद से, सेनापति से या फिर रसलीन से बताइए। विशाल कुमार जी क्या होगा सही आंसर?
दीपमाला जी, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। 403 बार क्वेश्चन पूछा गया, रीतिकालीन कवियों में बिहारी की तुलना की गई है किससे? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर तीन में सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक यानी कि देव कवि से। देव आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। गोलू जी विकल्प नंबर ए आप सभी का बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर यहाँ पर चयन किया है। क्वेश्चन नंबर 404 पूछा गया, महत्वपूर्ण है, देखिएगा। समझे कविता घन आनंद की, ये आंखन नेह की पीर तकी, उक्ति के लेखक कौन मानी जाती है? उक्ति मानी जाती है ब्रजनाथ की, विश्वनाथ मिश्र की, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर घनानंद। 404 में आपके लिए सही आंसर चयन करना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया वंदना सिंह जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है ये ब्रजनाथ की उक्ति मानी जाती है। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा, ब्रजनाथ होगा यहाँ पर सही आंसर। विकल्प नंबर ये वाला जो है वह आप सभी का सही आंसर है। क्रिएटिव आर्ट्स जी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 405 पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्या पूछा गया है? शिवसिंह सरोज में कविवर देव के कितने ग्रंथों का उल्लेख है? बताइएगा। 70, 72, 20 या फिर 22, बताइए, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। 405वां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि शिवसिंह सरोज में कविवर देव के कितने ग्रंथों का उल्लेख है? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नंबर दीपक जी बी यहाँ पर सही आंसर यानी कि बहत्तर, बहत्तर आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है। बी वाला विकल्प जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, छठवां क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 406 पूछा गया है, भूषण भारतीय जनजीवन का प्रथम राष्ट्रीय कवि हैं। इस कथन के लेखक कौन माने जाते हैं? 406 में आपके लिए यहाँ पर चयन करना है। क्या होगा सही आंसर? 406 का सही आंसर चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, भूषण भारतीय जनजीवन का प्राथमिक कवि है और एक कथन माना जाता है किनका? विकल्प नंबर आपका जो सी है वह सही आंसर है, विश्वनाथ मिश्र आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विश्वनाथ मिश्र आप सभी का सही आंसर है। विकल्प नंबर तीन जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात आपसे पूछा है, नायिका भेद की दृष्टि से प्रौढ़तम रचना करने वाले आचार्य कवियों में सर्वोपरि कौन है? 407 में आपके लिए बताना है, 407 का क्या होगा सही आंसर बताइए।
चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, देव कवि है, वृंद है, आलम है या फिर यहाँ पर मुबारक है। क्वेश्चन महत्वपूर्ण पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर एक जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। नायिका वेद की दृष्टि से प्रौढ़तम रचना करने वाले आचार्य कवियों में सर्वोपरि हैं तो वह देव कवि हैं। कौन है? देव कवि। आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 408 पूछा गया है, गुरु कहियो राम भजन नीको मोही लागत राज डगर सो। पंक्ति ये आपके लिए बताना ये पंक्ति किसकी मानी जाती है? पंक्तियां पूछी जा रही हैं आज की क्लास में, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं। ब्रजनाथ, दूल्ह कवि, रसनिधि या फिर पजनीस। 408 में चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया, ये पंक्तियां पूछी गई आपसे कि ये पंक्तियां किन की मानी जाती हैं, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या होगा सही आंसर? विकल्प नंबर आपका एक सही आंसर है, ये ब्रजनाथ की पंक्ति मानी जाती है। किन की? ब्रजनाथ की पंक्ति मानी जाती है। विकल्प नंबर एक आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर नौ है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, रीति सिद्ध कवि किन्हें कहा गया है, ये आपके लिए चयन करना है, बताइए। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, 409 का आपके लिए सही आंसर चयन करना है और क्या होगा सही आंसर? रीति सिद्ध कवि किन्हें कहा जाता है? जिन कवियों ने स्वच्छंद काव्य रचना की, जिन कवियों ने भक्ति और नीति परक काव्य रचना की, या जो कवि आश्रयदाताओं की प्रशंसा करके अर्थ सिद्ध करते थे, या जिन कवियों ने कोई लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा लेकिन अपने काव्य में रीति परंपरा का अनुसरण अवश्य किया है। तो डी वाला विकल्प आपका सही आंसर है। रीति सिद्ध कवि उन्हें कहा जाता है जिन कवियों ने कोई लक्षण ग्रंथ तो नहीं लिखा है लेकिन लेकिन अपने काव्य में रीति परंपरा का अनुसरण इन्होंने अवश्य किया है। विकल्प नंबर जो डी है भाई आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिएगा रिया जी, आरती जी, क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया है दसवां क्वेश्चन, इनमें से कौन सा ग्रंथ रीति ग्रंथ नहीं है? रीति ग्रंथ नहीं है। भाषा भूषण, बिहारी सतसई, पद्माभरण या फिर कवि प्रिया, बताइए। चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 408 में, 408 में आप सभी का सही आंसर है, सॉरी 410 है और 410 में विकल्प नंबर आपका यहाँ पर रीति ग्रंथ नहीं पूछा है तो बिहारी सतसई रीति ग्रंथ नहीं है।
विकल्प नंबर दो होगा आपका यहाँ पर सही आंसर, बिहारी सतसई। जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर ग्यारह पूछा गया है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि रीतिबद्ध कवियों की तुलना में घनानंद का श्रृंगार वर्णन अधिक आकर्षक है, क्योंकि क्योंकि वह सुजान प्रेरित हैं या मांसल हैं, अलौकिक हैं या फिर स्वानुभूत एवं स्वच्छंद हैं। ग्यारह में आपके लिए सही आंसर चयन करना है, क्या होगा सही आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया, रीतिबद्ध कवियों की तुलना में घनानंद का श्रृंगार वर्णन अधिक आकर्षक है क्योंकि वह स्वानुभूत एवं स्वच्छंद है। विकल्प नंबर डी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है, लवली ठाकुर जी, रिजवाना जी और बहुत बढ़िया साधना जी, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। क्वेश्चन नंबर बारह आपसे पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि रीति निरूपण की प्रवृत्ति का परिचायक ग्रंथ कौन सा है, बताइएगा। वह ग्रंथ रसभूषण है, बिहारी सतसई है, कवि कुल कल्पतरु है या फिर रस विलास है। रीति निरूपण की प्रवृत्ति का परिचायक ग्रंथ आपके लिए बताना है कौन सा माना जाता है। तो क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है, चार सौ बारहवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और चार सौ बारह में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कवि कुल कल्पतरु। कवि कुल कल्पतरु आपका सी वाला जो विकल्प है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। बिल्कुल सही आंसर जिन्होंने तीन चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे तेरह पूछा गया है, वह कौन सा कवि था जिसे किसी राजा का स्थायी आश्रय प्राप्त नहीं हुआ और उसे जगह जगह भटकना पड़ा? वह कवि आपके लिए बताना है, देव कवि हैं, कुलपति मिश्र हैं, वृंद कवि हैं या फिर रसलीन हैं, बताइए। ये क्वेश्चन तो अपन ने कई बार पढ़ा है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि वह कवि हैं, कौन से वह कवि हैं, तो आप सभी का सही आंसर है तेरह में विकल्प नंबर क्या होगा सही आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और सभी लोग बता रहे हैं कि देव कवि हैं वह कौन है, देव कवि हैं। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो एक है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, देव कवि आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे चौदह पूछा गया है, क्या पूछा गया है देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस कवि ने बादशाह जहांगीर की प्रशस्ति में काव्य लिखा है, किन्होंने लिखा है, ये आपके लिए चयन करना है, बताइएगा। इशिका शर्मा जी चयन कीजिए, राहुल राज जी, मतीराम ने, केशवदास ने, अब्दुल रहीम खान खाना ने या फिर द्विजदेव ने।
किस कवि ने बादशाह जहांगीर की प्रशस्ति में काव्य लिखा था? और आप सभी का सही आंसर है वह कवि है कौन? केशवदास। विकल्प नंबर बी जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्या सही आंसर? केशवदास आप सभी का सही आंसर है। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर चयन किया है। तनु जी अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपसे पूछा गया है, कौन इनमें से मतीराम की रचना कौन सी नहीं है, बताइए। तो मतीराम की रचनाएं तो अपन ने पढ़ी हैं, नहीं बताना है ललित ललाम, छंदमाला या फिर रसराज या फिर अलंकार पंचाशिका, बताइए। चयन कीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर जो बी है छंदमाला, ये रचना किनकी? मतीराम की नहीं मानी जाता है। छंदमाला, छंदमाला किनकी रचना मानी जाती है बताइए। छंदमाला किसकी रचना मानी जाती है पता है तो आप कमेंट में जरूर लिखिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह यहाँ पर पूछा गया है, चंद्रवदनी मृगलोचनी बाबा कहीं कहीं जाए, यह पंक्ति किस कवि से संबंधित है? वह कवि आपके लिए चयन करना है, कौन से कवि हैं? देव कवि हैं, बिहारी हैं, केशव हैं या फिर मतीराम हैं। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि ये जो पंक्ति है किस कवि से संबंधित है, तो ये पंक्ति संबंधित है किन किन से? केशव से। केशव आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर हो। केशव की ही रचना मानी जाती है कौन सी? छंदमाला। छंदमाला बिल्कुल सही, और ये पंक्ति भी किन किन से संबंधित है? केशव से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है कौन सा, यहाँ पर सत्रहवा क्वेश्चन देखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है। ये रहा क्वेश्चन नंबर सत्रह है। रामचंद्राभरण नामक अलंकार ग्रंथ के रचनाकार कौन माने जाते हैं बताइए। रामचंद्राभरण ग्वाल कवि की रचना है या फिर गोप कवि की रचना है, सेनापति की रचना है या द्विजदेव की रचना है? 417 में सभी लोग चयन करेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और पीयू जी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा सत्रह में रामचंद्राभरण नामक अलंकार ग्रंथ के रचयिता कौन माने जाते हैं? तो वह माने जाते हैं कौन? गोप कवि। कौन माने जाते हैं? गोप कवि आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर बी। जिन्होंने भी चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर चयन किया है आप लोगों ने। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। देखिए, इत आवती चली जात उत चली छह सातक हाथ, पंक्ति किसकी मानी जाती है? ये रहीम जी की पंक्ति है, बिहारी की पंक्ति है, तुलसी दास या फिर कबीर दास। क्वेश्चन नंबर 418 का सही आंसर चयन करना है। 418 में ये पंक्ति किनकी मानी जाती है? आनंद जी, तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, सभी लोग बताइएगा। और सभी का यहाँ पर 18 में सही आंसर है कि इत, इस इत आवती चाल, इत आवती चली जात उत चली छह सातक हाथ, ये जो है पंक्ति बिहारी की मानी जाती है। बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर 19 है, महत्वपूर्ण है। तंत्रीनाद कवित्त रस सरस रति रंग, यह पंक्ति किस कवि की मानी जाती है? 19 में आपके लिए चयन करना है। 19 में ये पंक्ति केशव दास की है, मतीराम की पंक्ति है, बिहारी की पंक्ति है या फिर घनानंद की पंक्ति है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तंत्रीनाद कवित्त रस सरस रति रंग, और ये पंक्ति मानी जाती है किनकी? बिहारी। विकल्प नंबर आपका क्या होगा सही आंसर? सी वाला जो विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है कि ये बिहारी जी की पंक्ति मानी जाती है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, बीसवा क्वेश्चन है। देखिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, काव्य परंपरा को ना मानने वाला काव्य अंधा, शब्द प्रयोग में औचित्य का प्रयोग न करने वाला काव्य बधिर, छंद कोश से युक्त काव्य पंगु, अलंकार रहित काव्य नग्न और अर्थ रहित काव्य मृतक तुल्य है। ये पंक्ति किसकी मानी जाती है, कथन किनका माना जाता है, बताइएगा, महत्वपूर्ण है। बच्चन से, केशवदास, बिहारी या फिर आलम। तो ये पंक्ति जो है ये अपन ने जो है कोई कोई ने तो पहली बार पढ़ी होगी। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, 420 का सही आंसर चयन करना है और 420 में जिन्होंने भी चयन किया है क्या केशव, केशव दास, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? बी वाला जो विकल्प है केशव दास, वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर 2। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर दो सौ, सॉरी, चार सौ इक्कीस पूछा गया है। मेरी जानकारी में बिहारी जैसी रचनाएं यूरोप की किसी भी भाषा में नहीं मिलती, पंक्ति एक इसकी मानी जाती है, बताइएगा। ये पंक्ति मानी जाती है मैक्स मूलर की, बुहलर की, डॉक्टर ग्रियर्सन की या फिर गिलक्राइस्ट की पंक्ति है, बताइए। सभी लोग चयन करेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, मेरी जानकारी में बिहारी जैसी रचनाएं यूरोप की किसी भी भाषा में नहीं मिलती हैं और ये पंक्ति मानी जाती है, बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति पूछी गई है, डॉक्टर ग्रियर्सन की पंक्ति मानी जाती है, अपन ने पढ़ी भी है ये पंक्ति। विकल्प नंबर आपका जो सी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा।
बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा किसान लाल जी, क्वेश्चन नंबर 22 आपसे पूछा गया है कि रीति मुक्त स्वच्छंदतावादी कवि इनमें से कौन है? रीति मुक्त पूछा है तो बताइएगा, चयन कीजिएगा। घनानंद है, भूषण है, पद्माकर है या फिर सेनापति हैं, बताइए। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक अवश्य कर लेंगे, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है लाइक अवश्य कर लें सभी लोग। और इसी तरह के क्वेश्चन पढ़ने के लिए आप चैनल से जुड़े रहिएगा। क्वेश्चन महत्वपूर्ण पूछा गया है और विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। ये घनानंद आपका यहाँ पर सही आंसर है। रीति मुक्त स्वच्छंदतावादी कवि पूछा है तो वह घनानंद माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा है कौन सा, तेईसवा क्वेश्चन, इनमें से कौन रीति काल का कवि नहीं है? देखिए रीति काल का कवि नहीं बताना है आपके लिए, याकूब खां, रस खान, दूल्हे या फिर बैनी कवि, बताइए, चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका तेईस यहाँ पर पूछा गया है। और धनंजय जी, प्रियंका जी और नीता जी, आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि रीतिकालीन कवि नहीं पूछा है आपसे, तो विकल्प नंबर आपका बी सही आंसर होगा, रसखान। रसखान आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है, रीतिकालीन कवि नहीं माने जाते हैं। विकल्प नंबर दो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चौबीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि इनमें से कौन सी विशेषता सामान्यतः रीतिकालीन काव्य की नहीं है, बताइए। नहीं बताना है रीति निरूपण या फिर चमत्कार प्रदर्शन, राष्ट्रीय भावना, श्रृंगार रस की प्रमुखता, बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। इनमें से कौन सी विशेषता सामान्यतः रीतिकालीन काव्य की नहीं है, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 24 में सी वाला विकल्प आपका सही आंसर आ रहा है। बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि राष्ट्रीय भावना ये वाली जो विशेषता है रीतिकालीन काव्य की नहीं मानी जाती, राष्ट्रीय भावना ये विशेषता। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है पच्चीसवां क्वेश्चन है, रीतिकालीन कविता का आरंभ केशव दास की किस रचना से माना जाता है? वह रचना आपके लिए बताना है। रसिक प्रिया है, रामचंद्रिका है, विज्ञान गीता है, जहांगीर जसचंद्रिका है, बताइए। बहुत कम लोग जुड़ रहे हैं आजकल क्लास में, क्या बात है। सभी लोग जो है लाइक शेयर करते जाइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसी तरह से मनीषा जी और अंजलि जी, पूजा जी लाए जाते हैं आप सभी के लिए क्वेश्चन, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। लवली ठाकुर जी, रीतिकालीन कविता का आरंभ केशव दास की किस रचना से माना जाता है? तो आप सभी का सही आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर एक, यानी कि एक में आप सभी का रसिक प्रिया, रसिक प्रिया यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर ए जो है वह सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर 26 पूछा गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, संस्कृत के प्राकंड विद्वान केशव का आचारत्व उनके किस रीति निरूपण ग्रंथ में लक्षित होता है, बताइए। हाँ दीपक जी, और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है पुष्पा जी, बहुत बढ़िया। तो विकल्प नंबर आपका 26 में रामचंद्रिका, कवि प्रिया, रसिक प्रिया या फिर बा और सात दोनों। संस्कृत के प्राकंड विद्वान केशव का आचारत्व उनकी किस रीति ग्रंथ, रीति निरूपण ग्रंथ में लक्षित होता है? तो आपका डी वाला विकल्प यहाँ पर सही आंसर है, यानी कि बा और सा दोनों, बा और सा दोनों यानी कि कवि प्रिया और रसिक प्रिया, ये वाला विकल्प आपका यहाँ पर क्या होगा, सही आंसर है। विकल्प नंबर चार जिन्होंने भी चयन किया है उनका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 27 आपसे पूछा गया है, रीतिकालीन कवि केशव के संदर्भ में ये कौन सा एक कथन असत्य है? असत्य कथन बताने, केशव अलंकारवादी आचार्य थे। केशव की मान्यता थी कि कविता और कामनी अलंकारों के बिना सुशोभित नहीं होती। रामचंद्रिका इनकी प्रसिद्ध रचना है, इनकी कविता सरल है। 427 में आपके लिए चयन करना है कि रीतिकालीन कवि, रीतिकालीन कवि है केशव के संबंध में एक कथन असत्य है और असत्य कथन का आपके लिए सही आंसर चयन करना है। तनु जी, तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है 27 में डी वाला विकल्प, इनकी कविता सरल है। ये कथन कैसा है? असत्य है। विकल्प नंबर चार आप सभी का सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया अट्ठाईस, इनमें से कौन बिहारी सतसई की टीका नहीं है? नहीं बताना है। लाल चंद्रिका, बिहारी रत्नाकर, हरि प्रकाश टीका, सुबोधार्थ बोधिनी। बताइए। 28 में चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है। कौन बिहारी सतसई की टीका नहीं है? बिहारी सतसई जो कि बिहारी की रचना है, एकमात्र कृति जिनसे जो हिंदी साहित्य में जो है इन्होंने बहुत ही अधिक प्रसिद्धि प्राप्त की है बिहारी जी ने, जिसमें 713 दोहे माने जाते हैं। और जो इसकी टीका नहीं है सुबोधार्थ बोधनी आपका डी वाला विकल्प जो है वह यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया है उनतीसवां क्वेश्चन है, रीतिकालीन कवियों में केवल एक ग्रंथ लिखकर सर्वाधिक सम्मान पाने वाले कवि कौन है? वह आपके लिए चयन करना है। बताइए छवि शंकर जी, क्या होगा सही आंसर? और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर अब भी बताया आपके लिए कि जो बिहारी है रीतिकालीन कवियों में है, केवल एक ग्रंथ लिखकर इन्होंने सर्वाधिक सम्मान पाया है कि इन्होंने बिहारी ने। विकल्प नंबर आपका क्या होगा सही आंसर? जो सी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर तीन आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि बिहारी की काव्यगत विशेषताओं में कौन सा एक सही नहीं है, कौन सी एक सही नहीं है, ये आपके लिए बताना है, चयन करना है। बताइएगा भाषा की सामाजिक शक्ति, श्रृंगार रस प्रधान, चमत्कार प्रदर्शन, देश प्रेम। तीस का सही आंसर चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो बिहारी की काव्यगत विशेषता में कौन सी एक सही नहीं है? देश प्रेम आपका जो डी वाला विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। देश प्रेम आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखिए, इकतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, इनमें से महाभारत और हरिवंश का हिंदी पद्य में अनुवाद किस कवि ने किया है? वह कवि आपके लिए चयन करना है, गोकुलनाथ हैं या फिर हरिनारायण है, ब्रजवासी दास हैं या फिर गोप कवि हैं। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर आपका क्या होगा सही आंसर। इनमें से महाभारत और हरिवंश का हिंदी पद्य में अनुवाद किस कवि ने किया है? वह कवि मंजू जी बताइएगा कौन से वह कवि थे? तो इकतीस में सही आंसर आ रहा है कि वह कवि थे गोकुलनाथ। कौन थे? गोकुलनाथ। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, बत्तीसवां क्वेश्चन है कि लक्षण ग्रंथकारों की परंपरा के अंतिम प्रसिद्ध कवि कौन हैं? बताइए, देव, पद्माकर, बेनी प्रवीण या फिर रसलीन। चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, लक्षण ग्रंथकारों की परंपरा के अंतिम प्रसिद्ध कवि कौन माने जाते हैं? और बत्तीस में आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि वह माने जाते हैं कौन? विकल्प नंबर यहाँ पर बी सही आंसर है, आरुषि जी पद्माकर। कौन है? पद्माकर। यहाँ पर जो बी वाला विकल्प है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने यहाँ पर चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तैतीस क्या पूछा गया है, मेरे कर मेहंदी लगी है नंदलाल प्यारे, मेरे कर मेहंदी लगी है नंदलाल प्यारे, लट उर्जी है नक बेसर संभा हृदय, यह पंक्ति किस कवि की है? बताइए। पद्माकर, सेनापति आलम या फिर कालिदास त्रिवेदी। क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि ये पंक्ति जो है ये पंक्ति मानी जाती है किनकी? तो विकल्प नंबर आपका सही आंसर होगा डी यानी कि ये मानी जाती है कालिदास त्रिवेदी की पंक्ति। किनकी? कालिदास त्रिवेदी जो हैं उन्हीं की ये पंक्ति मानी जाती है। तो विकल्प नंबर आपका चार जो है वह सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, देखिएगा क्या पूछा गया है कि भाषा के लक्षक एवं व्यंजक बल की सीमा कहाँ तक है, इसकी पूरी परख इन्हीं को थी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इस कथन में इन्हीं शब्द किस कवि के लिए प्रयुक्त हुआ है या प्रयुक्त किया है, बताइए। बिहारी के लिए, घनानंद, पद्माकर या फिर सेनापति। चार सौ चौंतीस में आपके लिए सही आंसर चयन करना है, बताइए। सभी लोग चयन करेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, चार सौ चौंतीसवां क्वेश्चन है और आप सभी का सही आंसर है इन्हीं जो है, इन्हीं जो शब्द है ये घनानंद के लिए प्रयुक्त हुआ है। विकल्प नंबर बी जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बी वाला विकल्प आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पैंतीस पूछा गया है, शिवाजी और छत्रसाल की वीरता के वर्णनों को कोई कवियों की झूठी खुशामद नहीं कह सकता। यह कथन आचार्य शुक्ल ने किस कवि के लिए कहा है, ये आपके लिए चयन करना है, बताइएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, चार सौ पैंतीस बा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और चार सौ पैंतीस में आप सभी का सही आंसर क्या होगा? भूषण, पद्माकर, सेनापति या फिर यहाँ पर केशव, ये चार विकल्प हैं। और यह कथन आचार्य शुक्ल जी का है और किस कवि के लिए कहा है, तो ये कहा है किन के लिए? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर सभी लोग बता रहे हैं भूषण, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। भूषण आप सभी का यहाँ पर सही आंसर लगा देते हैं। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर अगला देखिएगा। यहाँ पर अब थोड़ी सी अपन पढ़ लेते हैं क्वेश्चन जो है वह पढ़ लेते हैं अपन व्याकरण से संबंधित। तो देखिएगा हिंदी भाषा से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि इमा प्रत्यय, इमा प्रत्यय शब्द रहित शब्द चुनिएगा कौन सा है, इमा प्रत्यय रहित शब्द कौन सा है, ये आपके लिए चयन करना है। फातिमा है, कालीमा है, लालिमा है या फिर हरितिमा है, बताइए। सभी लोग चयन करेंगे। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है और आप सभी लोगों का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर यहाँ पर जो एक है फातिमा, यमा प्रत्यय रहित शब्द बताना है तो फातिमा में यमा प्रत्यय है, कौन सा है? यमा। तो विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने सही आंसर चयन किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, निम्नलिखित मुहावरों में से किसका अर्थ लज्जित ना होना है? किसका अर्थ आपके लिए यहाँ पर चयन करना है कि लज्जित ना होना है, आंखों पर चर्बी छाना, आंख में गड़ना, आंख में चढ़ना, आंख में पानी ना होना। बताइए। क्वेश्चन नंबर दो है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? लाइक अवश्य कर लें सभी लोग जिन्होंने शिल्पा जी लाइक नहीं किया है, क्रिएटिव आर्ट्स जी, गोलू जी, जी गोलू जी, रिया जी लाइक अवश्य कर लें और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो आप सभी का यहाँ पर सही आंसर आ रहा है आंखों में पानी ना होना। आंखों में पानी ना होना, लज्जित ना होना, यानी कि इसका अर्थ होगा आंखों में पानी ना होना। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर तीन पूछा गया है, सही विलोम युग्म आपके लिए बताना है कौन सा यहाँ पर सही होगा, चयन कीजिएगा। यहाँ पर चार विकल्प आपके दिए गए हैं, देखिएगा, लब्ध का प्रदत्त, लुप्त का व्यक्त, पर का अपर और रोगी का आरोगी। तो यहाँ पर सही विलोम युग्म नहीं बताना है, तो आप सभी का सही आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा कि रोगी का अरोगी ये वाला जो विकल्प है ये आपका कैसा है, सही युग्म नहीं है, तो सही विलोम युग्म नहीं है। विकल्प नंबर आपका क्या होगा सही आंसर, जो डी है वह सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, आशा से बहुत अधिक क्या कहलाता है? ये आपके लिए चयन करना है। अप्रत्याशित कहलाता है, आशावान कहलाता है, या फिर प्रत्याशित कहलाता है, या फिर आशातीत कहलाता है। बताइए, चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? हाँ, तो आप बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर कौन सा पूछा है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, और आशातीत आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर जो डी है वह आप सभी का सही आंसर होगा। आशा से अधिक क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आशातीत। क्या कहलाता है? आशातीत कहलाता है। बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है पांच, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, देखिएगा क्या पूछा गया है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर पांच यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर पांच आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि वह व्यक्ति जो दिन में केवल एक बार भोजन करता है क्या कहलाता है? बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया, एकाहारी, अल्पाहारी, भिक्षु या फिर सन्यासी। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछ लिया गया है आपसे। क्या होगा मंजू जी सही आंसर, कंचन जी, आराधना जी, और सभी लोग चयन कीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। वह व्यक्ति जो दिन में केवल एक बार भोजन करता है वह कहलाता है, क्या कहलाता है? एकाहारी। क्या कहलाता है? एकाहारी आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक जिन्होंने भी यहाँ पर चयन किया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छह में सभी लोग सही आंसर बताइए। ये कुमार का एक अर्थ है, कुमार का क्या अर्थ है बताइए, चयन कीजिएगा। कुमार का अर्थ होता है प्रभाव, या फिर हीरा, या फिर तोता, या फिर गौतम। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सभी लोग चयन कीजिएगा। चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं और आप सभी का सही आंसर आ रहा है। सुनैना जी, बिंदु जी, भावना जी, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? कुमार का एक अर्थ है, क्या है? तोता। आपका सी वाला जो विकल्प है वह सही आंसर होगा। क्या है सही आंसर? तोता होगा सही आंसर। विकल्प नंबर सी वाला आपका सही आंसर लगा देते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात आपसे पूछा गया है, बहुत धन लाभ होना अर्थ का निम्न में से मुहावरा बताइए। यहाँ पर मुहावरा बताना है। एक मुहावरे का अर्थ दिया गया है कि बहुत धन लाभ होना, उड़ती चिड़िया पहचानना, एक आंख से देखना, कंचन बरसना या फिर काम आना। बताइए। बहुत सारे लोग इतने सरल क्वेश्चन जो हैं मुहावरे विलोम से संबंधित कठिन, कठिन आपके लिए कठिन लग रहे हैं और आप सभी का यहाँ पर क्या होगा सही आंसर बताइए। बहुत सारे लोग सही आंसर नहीं बता पा रहे हैं यहाँ पर। बहुत धन लाभ होना इस अर्थ का निम्न में से मुहावरा बताना है। तो ये मुहावरा कौन सा है? कंचन बरसना। कंचन बरसना यानी कि बहुत धन लाभ होना। विकल्प नंबर आपका जो है सी जो है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने यहाँ पर सही आंसर चयन किया है। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा गया है, संभ्रम का विलोम आपके लिए बताना है। क्या माना जाता है? अपूर्ण माना जाता है, तामसिक माना जाता है, मलान माना जाता है या संयम? बताइए मनोज गुप्ता जी, क्या होगा सही आंसर? लाइक करते जाइएगा सभी लोग जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। और आप सभी का यहाँ पर सही आंसर है संभ्रम का विलोम बताना है, तो इसका विलोम माना जाता है संयम। क्या माना जाता है? संयम माना जाता है। विकल्प नंबर आपका जो डी है वह आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर चार आपका सही आंसर है। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, क्वेश्चन नंबर नौ है, महत्वपूर्ण है। क्या पूछा है? भूत अथवा वर्तमान की विशेष घटना, प्रसंग या विषय के प्रमुख कार्यों की क्रमबद्ध और संक्षिप्त विवरण को कहते हैं। क्या कहते हैं? परिपत्र कहते हैं, अधिसूचना कहते हैं, प्रतिवेदन कहते हैं या फिर ज्ञापन कहते हैं।
बताइए। भूत अथवा वर्तमान की विशेष घटना, प्रसंग या विषय के विषयों, विषय के प्रमुख कार्यों के क्रमबद्ध और संक्षिप्त विवरण को क्या कहते हैं? तो प्रतिवेदन कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रतिवेदन। सी वाला विकल्प आप सभी का यहाँ पर सही आंसर होगा। क्रिएटिव आर्ट्स जी और दीपक जी। क्वेश्चन नंबर दस यहाँ पर देखिएगा, आज का आखिरी क्वेश्चन है, निम्न में से निषेधात्मक वाक्य चयन करना है, ये सभी लोग बताइएगा। सूर्य पूर्व दिशा में निकलता है, मैं बाजार, मैं आज बाजार नहीं जाऊंगा, कृपया ये खिड़कियां बंद कर दें, वे यहाँ कब आ रहे हैं, बताइए। देखिए आपके लिए यहाँ पर क्या चयन, चयन करना है, निषेधात्मक वाक्य चयन करना है, तो चयन कीजिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दस है और दस का सही आंसर आ रहा है कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो निषेधात्मक वाक्य है वह बी वाला विकल्प आपका सही आंसर होगा। मैं बाजार, मैं आज बाजार नहीं जाऊंगा, ये वाक्य कैसा है? निषेधात्मक वाक्य माना जाता है। विकल्प नंबर दो आपका सही आंसर है। अगर रोज आप जो है इसी तरह के दस क्वेश्चन व्याकरण हिंदी भाषा से संबंधित आप पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट में बताइएगा, रोज आपके लिए दस क्वेश्चन इसी तरह के करवाए जाएंगे लास्ट में अपनी इस क्लास में। तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस प्रकार के महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे आज की क्लास में। सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। रोज आपके लिए इसी तरह के क्वेश्चन आंसर लाए जाते हैं और सभी को वीडियो को लाइक अवश्य कर लेना है। बहुत सारे लोग लाइक नहीं किए हैं वीडियो को। साधना जी, पुष्पा जी, राहुल जी, मंजू जी, दीपक जी, इशिका जी और वंदना जी, निशा जी, कंचन जी, आराधना जी, मुकनत जी, नीता जी और पुष्पा जी, शबनम जी, लवली ठाकुर जी, रीता देवी जी, दीपक पवार जी, राहुल राज जी, राजीव जी, आस्था जी, साधना जी और रिजवाना परवीन जी, पायल रानी जी, रिया वड्रा जी, सुनैना जी और मंजू जी, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अनीता ठाकुर जी, सभी लोग, धनंजय जी, निशा वर्मा जी, मंजू जी और स्वानी जी, स्वानी राजा जी और दीपमाला जी, पूजा जी और क्रिएटिव आर्ट्स जी, मनोज जी, मुकनत जी, वंदना जी, तनु जी, सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। मंगलेश यहाँ पर आनंद डबराल जी बिल्कुल करवा देंगे, निशा वर्मा जी। तो सभी लोगों के लिए इसी तरह से जो है लाइक शेयर अवश्य करते जाना है भावना जी, और सभी को बहुत बहुत धन्यवाद दीपमाला जी, और सभी लोगों के लिए शेयर करते हैं सभी लोग वीडियो को। और आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी को शुभ रात्रि और सभी के लिए।